congress का महाधिवेशन आज से शुरू हुआ। congress का व्यापक रूप भी आज यहां देखने को मिला। उनतीस राज्यों के डोम यहां पर लगाए गए और वहीं पार्टी ने पूरे भारत में congress का दम दिखाया। बता दें कि तीन राज्यों में फिलहाल congress सिमटी हुई है और एक नई इबारत लिखने की तैयारी में है।
भारतीय राष्ट्रीय congress का ये पिचासीवां अधिवेशन है। याद कीजिए जब सबसे पहला अधिवेशन हुआ होगा तो तस्वीर कैसी रही होगी। शायद भारत की यही कल्पना रही होगी congress के भीतर कि पूरे देश में सिर्फ congress और congress. लेकिन यहाँ तस्वीरें देखिए, एक डोम से लेकर शुरुआत होती है आंध्र प्रदेश से। पहला डोम जो लगा है वो आंध्र प्रदेश का है, उसके बाद अरुणाचल आ जाएगा, आसाम आ जाएगा और फिर बिहार, Chhattisgarh, दिल्ली, गोवा, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल, जम्मू कश्मीर, झारखंड, कर्नाटका, केरल, Madhyaprdesh, ओडिशा, पंजाब, राजस्थान या पौंडीचेरी सिक्किम की हम बात करें या तमिलनाडु की बात करें, ये तमाम वो राज्य है जहां कभी congress की सरकार रहा करती थी। लेकिन ये स्थितियां ये बता रही है कि congress कहां, अब congress सिर्फ तीन राज्यों में सिमट कर रह गई। लेकिन क्या इस अधिवेशन के जरिए जो टॉम इशारा कर रहे हैं कि एक दौर ऐसा था जब congress पूरे देश में छाई रहती थी, क्या वही तैयारी? आप देखिए एक नज़ारा दिखाई दे रहा, ये मैं देख रहा हूं कि अब पूरे देश में सरकार तीन राज्यों में सिमट कर रह गई, लेकिन यहाँ का नज़ारा ऐसा है कि एक दौर में congress की सब जगह सरकार रहा करती थी। क्या इस अधिवेशन के बाद यही तैयारी है?
जी जी बिल्कुल, congress बहुत आ, ताकत के साथ वापसी करेगी और निश्चित तौर पर congress के कार्यकर्ता लोग कार्यकर्ताओं में आ, बड़ा उत्साह है। जिस तरह राहुल गांधी जी ने जो भारत जोड़ो पद यात्रा की है उसका हमें लाभ मिलेगा और प्रमुखता के साथ congress इस बार दो हज़ार चौबीस में वापसी करेगी और दो हज़ार तेईस में हमारी सरकार पुनः रिपीट हो रही है। भूपेश बघेल जी की सरकार Chhattisgarh में फिर से फिर से बनने जा रही है।
Chhattisgarh में रिपीट हो रही है। लेकिन और था जब पूरे देश में congress की सरकार रहा करती थी, लेकिन यहाँ डोम वही दिखा रहे हैं, पूरे बत्तीस इकतीस डोम लगे हुए, आज तीन राज्यों में रह गई। क्या ये माना जाए कि इस अधिवेशन के बाद वही तैयारी है राहुल गांधी के नेतृत्व में?
बिल्कुल बिल्कुल पूरी तैयारी है और congress दो हज़ार चौबीस में सरकार बना रही है ये निश्चित रूप से, क्योंकि जो रा, राहुल गांधी ने भारत यात्रा निकाली है उस यात्रा में कोई बुलाई गई भीड़ नहीं थी। लोग अपने आप जो महिलाएं हैं जो प्रताड़ित थीं वो आई हैं, बेरोजगार लोग उनसे मिलने के लिए आए, उन्होंने अपनी पीड़ा सुनाई है और पूरे क्षेत्र में एक माहौल बन गया है और जो congress के लोग हैं उनमें बड़ी ऊर्जा आई है और पूरी ताकत के साथ बिल्कुल।
वापसी करेंगे। ये माना जाए कि एक दौर था, अब तीन राज्यों में आपकी सरकारें हैं, लेकिन यहाँ जब इन तमाम डोम को देखते हैं तो ऐसा लगता है यही congress थी, लेकिन अब congress बहुत छोटी हो गई। लेकिन इस अधिवेशन के बाद तैयारी है वापसी की।
निश्चित रूप से हम लोग पूरे उत्साह के साथ इस अधिवेशन में भाग लेने आए हैं और आप चारों तरफ यहाँ से वहाँ तक जो पंडालों की स्थिति देख रहे हैं, ये ये अलग अलग स्टेट्स के हमारे जो है स्टॉल्स लगे हुए हैं। पी सी सी डेलीगेट, जिला congress के अध्यक्ष और आपके ए आई सी सी डेलीगेट, उनके सबके पासेज दिए जा रहे हैं। और जिस तरह से लोगों पे उत्साह है, पास डिस्ट्रीब्यूशन में हम लोग महसूस कर रहे हैं, वो इस बात का संकेत है कि राहुल गांधी की जो भारत जोड़ो यात्रा थी, उससे देश में डर के खिलाफ जो एक माहौल पैदा हुआ है, जो मोहब्बत का माहौल पैदा हुआ है, इसका फायदा हमको तीनों स्टेट में सरकार बनाने में और दो हज़ार चौबीस में देश में congress की सरकार राहुल जी के नेतृत्व बनाने में सफलता मिलेगी।
लेकिन यहाँ का जो नज़ारा है वो देखकर यही कहा जा सकता कि कहाँ से चले थे, कहाँ आ गए हम। पर क्या दो हज़ार चौबीस और तेईस में कुछ नया करने जा रही congress? अधिवेशन में तो यही तैयारी। आशीष खरे के साथ मनोज सैनी, Bansal News, रायपुर।